जिज्ञासुओं, बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी का Divya Srijan में। चर्चा हम करते रहते हैं, आध्यात्मिक चर्चा होती है LIVE चर्चा में, और आज फिर हम LIVE चर्चा में यहाँ पर आ गए हैं। यद्यपि कुछ समय तक एक इंटरेक्शन नहीं हो पाएगा क्योंकि प्रीमियर वीडियो में चैट नहीं हो पाता, चैट विंडोज़ में नहीं काम कर सकता, लेकिन जल्द ही LIVE चर्चा जैसे पहले चलती थी वैसे ही शुरू होगी। लेकिन फिर भी बहुत अधिक व्यस्तता और कुछ कार्यों के कारण ऐसा निर्णय लिया जा रहा है और कुछ समय तक ऐसे ही अभी चलता रहेगा। तो आज का जो गंभीर विषय है वह यह है कि स्वतंत्रता क्या है। स्वतंत्रता क्या है? वास्तव में स्वतंत्रता कहने का तात्पर्य क्या है? स्वतंत्रता का अर्थ क्या है? स्वस्थ हो जाने का अर्थ क्या है? तो आज का जो हमारा विषय है वह है वास्तविक स्वतंत्रता क्या है। तो स्वतंत्रता की लड़ाई हमारे देश में लड़ी गई, कई वीर योद्धा, कई स्वतंत्रता सेनानी वीर गति को प्राप्त हो गए, शहीद हो गए मातृभूमि के लिए, मातृभूमि को स्वतंत्र करने के लिए। पहले थोड़ा राजनीतिक रूप से कराया, अब सांस्कृतिक रूप से भी स्वतंत्रता का युद्ध चल ही रहा है, अभी भी चलना भी चाहिए। लेकिन फिर भी क्या स्वतंत्रता आ जाती है? जब हम बात योग की करते हैं और जब हम बात आणव उपाय की करते हैं, क्योंकि आणव उपाय में वास्तव में अणु की बात की जाती है। अणु यहाँ पर जीव है, अणु यहाँ पर जीव है और ब्रह्म मूल तत्व है, शिव ही मूल तत्व है और जीव उस शिव का अणु है। जैसे कि कोई एलिमेंट होता है, केमिस्ट्री फिजिक्स में आप पढ़ते हैं, कोई एलिमेंट है, गोल्ड है, तो उसका एक अणु होगा, उसका एक एटम होगा।
उस एटम की कुछ विशेषताएं होंगी, उसका कुछ इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स की जो इक्वेशन है और जो अरेंजमेंट है वो एक विशेष होगी। अगर गोल्ड एक एलिमेंट है, सिल्वर एक एलिमेंट है, जिंक एक एलिमेंट है, एल्यूमिनियम एक एलिमेंट है, तो इन सभी एलिमेंट्स का जो एटॉमिक स्ट्रक्चर होता है वो फिक्स होता है और उन्हीं एटम से उनका निर्माण होता है। तो यहां पर जीव को अणु के रूप में माना गया है कि वो ब्रह्म का अणु है, ब्रह्म तत्व है, सर्वव्यापी। लेकिन जीवत्व एक बंधन है, अणु बने रहने में एक बंधन है, एक परतंत्रता है, स्वतंत्रता नहीं है। इंद्रियों का बंधन है, विकारों का बंधन है, अंतःकरण का बंधन है, तन्मात्राओं का बंधन है, पंचभूतों का बंधन है। तो जीव बंधा होने के कारण ही पशु कहलाता है, बंधा होने के कारण ही पशु कहलाता है। अब यहां पशु का अर्थ इस इस पशु में मनुष्य भी आएगा, क्योंकि मनुष्य भी तो बंधन में है। जो पाश के बंधन में है वो पशु है। तो परवश जीव, परवश जीव, जीव परवश है, इंद्रियों के वशीभूत, और सोचता है कि शायद इस सेंस ऑर्गन से, ये जो सेंसरी वर्ल्ड है और जो सेंस ऑर्गन से जो भी हम परसीव करते हैं, शायद वही रियल वर्ल्ड है, वही सत्य है। जी हाँ, सेंसरी वर्ल्ड के लिए वही रियल होगा ही, ठीक है, वही रियल होगा उसके लिए। लेकिन ये इंद्रियां एक बंधन है जो हमें मिथ्या दर्शन कराती हैं और बहुत कुछ मिथ्या ही बताती हैं। उससे परे, इंद्रिय बंधन से परे जो सत्व सिद्धि की अवस्था है, जिसकी चर्चा हमने पीछे की है, सत्व सिद्धि और ऋतंभरा प्रज्ञा, पिछले सेशन में, पिछले LIVE चर्चा में इसी विषय पर तो चर्चा हुई थी, सत्व सिद्धि और ऋतंभरा प्रज्ञा। जी हाँ, तो सत्व सिद्धि और ऋतंभरा प्रज्ञा, इसी से वास्तविक स्वतंत्रता आती है। यही सत्व सिद्धि का परिणाम है। हमने कहा था कि सत्व सिद्धि मिल गई, अब इसका परिणाम क्या होगा, उसी को बताते हुए शिव सूत्र में लिखा जा रहा है, सिद्धा स्व स्वतंत्र भाव, सिद्ध स्वतंत्र भाव, सत्व सिद्धि को प्राप्त करने वाले योगी या ऋतंभरा प्रज्ञा को प्राप्त करने वाले योगी स्वतंत्र भाव को प्राप्त होते हैं। इस सत्व सिद्धि से युक्त योगी स्वतंत्र हो जाता है।
उसे अखिल विश्व को स्ववश करने की क्षमता प्राप्त होती है। अखिल विश्व को स्ववश करने की क्षमता प्राप्त होती है। ऋतंभरा की अवस्था को प्राप्त करने वाले, सत्व सिद्धि को प्राप्त करने वाले योगी, सारा प्रपंच उनके वश में आ जाता है, अर्थात विश्व वशीकार की सिद्धि उन्हें हो जाती है और जो चाहे वो उसे जान सकता है और कर सकता है। योगी के अंदर ऐसी सिद्धि का विकास हो जाता है। जीवन मुक्ति स्वतः ही सिद्ध हो जाती है ऐसे योगी के लिए। स्वतंत्र रूपिणी जीवन मुक्ति, जीवन मुक्त तो हो ही जाएगा वो, तत्व सिद्धि प्राप्त करने के बाद जीवन मुक्त भी हो जाएगा और प्रपंच उसके वश में ही आ जाएगा। यह भी सिद्ध है, यह भी होना है कि प्रपंच उसके वश में आएगा। तो ये वास्तविक स्वतंत्रता है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा कि परवश जीव स्ववश भगवंता, जीव अनेक एक श्रीकंता। तो उस एक से मिलकर योगी भी एक हो जाता है। ऐसे ही योगियों के अंदर संपूर्ण ऐश्वर्य आता है, संपूर्ण कीर्ति आती है, संपूर्ण ब्रह्मचर्य आता है, संपूर्ण सौम्यता आती है, संपूर्ण करुणा आती है और यही भगवान कहलाते हैं, यही भगवान कहलाते हैं। तो ये विषय हमें इसमें समझने समझाने का प्रयास कि स्वतंत्र सिद्धि, योगियों को स्वतंत्र सिद्धि की प्राप्ति हो जाती है, वह पूर्ण रूपेण वास्तविक स्वतंत्रता को प्राप्त कर लेते हैं। ये तो संसार में जितनी भी हमारी स्वतंत्रता है वास्तव में वो स्वतंत्रता नहीं है। जीव के अनेकों बंधन और अनेकों विवशताएं हैं। जीव के अनेकों बंधन और अनेकों विवशताएं हैं, अनेकों बाउंडेशंस हैं, अनेकों लिमिटेशंस हैं। इंद्रियों के कारण लिमिटेशंस है, बुद्धि के कारण लिमिटेशंस है, फिजिकल बॉडी के कारण लिमिटेशंस है। सीमित दायरे में आदमी कर्म कर सकता है, सीमित दायरे में रह सकता है, लेकिन जो सत्व सिद्धि को प्राप्त कर लेते हैं योगी, वो ऐसी सिद्धि को प्राप्त कर लेते हैं कि वो स्वतंत्र हो जाते हैं, वो जीवन मुक्त हो जाते हैं। देखिए अभी भी यहाँ पर कैवल्य की बात नहीं, जीवन मुक्त की बात की जा रही है, पूर्णतः लय की बात नहीं। कैवल्य वो अवस्था जहां पूर्ण लय है।
तो जीवन मुक्ति की बात यहाँ पर हो रही है। यहाँ जो स्वतंत्रता मतलब कि स्वतंत्र हो गया वो, और उसे संसार का सारा रहस्य समझ में आ गया। अब आप ये भी सोचो कि भाई ऐसा अगर किसी को ऐसी सिद्धि आ जाए तो उसको जो चाहे वो करे ना, जैसा मन करे फिर वैसा करे। जी नहीं, उसका क्या मन, उसका ना मन रहता और संसार, और जब संसार का सारा रहस्य, सारा जो संसार का रहस्य अगर सामने आ जाएगा, क्योंकि संसार कैसा है, संसार ऐसा है जैसे कि एक ग्लास के अंदर एक शरबत हो, लेकिन नीचे हलाहल भरा हो और ऊपर से मीठा शरबत हो। संसार तो ऐसे है। प्रत्येक वस्तु अपने नकारात्मक पक्ष को रखती है, भले वो प्रकट सामने ना हो, बाद में प्रकट हो। आप बड़े से बड़े राजनेता बन जाओ, बड़े से बड़े आदमी बन जाओ, धनवान बन जाओ, अगर धनवान भी बन गए तो बहुत धन होना अच्छी बात है, लेकिन बहुत धन होने के बहुत सारे नकारात्मक पक्ष भी होते हैं। बहुत धन होने के बहुत सारे नकारात्मक पक्ष भी होते हैं, ठीक है, वो तो हमें दिखाई नहीं देता। तो वो सारे रहस्य को जब जान जाता है तो वो संसार में रहते हुए भी अनासक्त ही रहता है। ये नहीं कि वो कुछ भी करने लग जाएगा। क्यों करेगा? मूर्ख है, नहीं करेगा। He knows very well everything. तो ये समझना है। तो वास्तविक स्वतंत्रता क्या है? हमने स्वतंत्रता ले ली, देश की स्वतंत्रता ले ली, हो सकता है हम अपने नगर गांव की स्वतंत्रता ले लें, हम सांस्कृतिक रूप से भी स्वतंत्र हो, लेकिन जो हमारी व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, हम हमेशा परतंत्र अवस्था में हैं, परवश है हम, वो DHYAN YOG से संभव है, वह योग से संभव है। बिना योग के स्वतंत्रता संभव नहीं, बिना योग के स्वतंत्र हो पाना संभव कदापि नहीं है। तो स्वतंत्रता की सिद्धि इसी को बोलेंगे हम, वास्तविक स्वतंत्रता की सिद्धि है ये, स्वसिद्धि है ये, सत्व सिद्धि है ये, यही ऋतंभरा है। इसमें ज्ञान होता है इंद्रियों के परे, इसलिए इसको ऋतंभरा कहा जा रहा है। तो यह विषय हमें समझना चाहिए, वास्तविक स्वतंत्रता, और हमें भी DHYAN YOG से वास्तविक स्वतंत्रता की ओर आगे बढ़ना चाहिए। जो लोग भी DHYAN YOG का course करना चाहते हैं वो सभी लोग 14 जुलाई, गुरु पूर्णिमा 13 जुलाई को है और 14 जुलाई से शुरू होगा। आप ज्वाइन करना चाहते हैं जरूर ज्वाइन कीजिए और उसका पूरा पूरा लाभ उठाइए।
DHYAN YOG का। निश्चय ही अगर आप ईमानदारी से DHYAN YOG का अभ्यास करते हैं तो कुछ ना कुछ तो स्वतंत्रता का, शांति का, परमानंद का अनुभूति उतरेगा जरूर, उसकी बूंदें उतरेंगी जरूर, अगर सही से ईमानदारी से आदमी करता है तो। तो जरूर विचार करें इस विषय पर और स्वतंत्रता की ओर आगे बढ़े। हम स्वतंत्र हो जाएंगे, झटके में तो नहीं हो जाएंगे, लेकिन हम कोशिश तो करें। DHYAN YOG के माध्यम से स्वतंत्रता की ओर बढ़ने का प्रयास तो हम करें, ये जरूरी है। करेंगे तो मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? प्रयासरत रहने पड़ता है योगी को। अभ्यास अभ्यास वैराग्याभ्याम तन्निरोध, महर्षि पतंजलि कहते हैं अभ्यास वैराग्याभ्याम तन्निरोध। श्रीमद् भगवद गीता में श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते। इसका सहारा लेते हुए DHYAN YOG में आगे बढ़े, सफलता मिलेगी। एक बूंद भी मिली तो बहुत अच्छी बात है, जरा सा भी अनुभव हुआ उस स्वतंत्रता का तो बहुत बड़ी बात है। तो चलिए इसी के साथ हम विराम देते हैं और कल फिर मिलते हैं। आवश्यकता अभ्यास में बने रहने की है, करते रहने की है। तो इसी के साथ आज के कार्यक्रम को विराम देते हैं, कल फिर मिलते हैं LIVE चर्चा में अगले विषय, शिव सूत्र के ही अगले विषय से, विषय के साथ। बहुत बहुत आभार आप सभी का।